Hello friend, welcome to my channel. और आज हम लोग जानने वाले हैं lifting plan के बारे में। मैंने एक सिंपल सा lifting plan इसके पहले ही वीडियो में शेयर किया था, लेकिन lifting plan जो है अकॉर्डिंग टू वर्क वेरी करता है। कितना उसमें रिक्वायर्ड है इंफॉर्मेशन की, ये डिपेंड करता है कि आप किस चीज़ को लिफ्टिंग कर रहे हैं। नॉर्मल लिफ्टिंग है तो नॉर्मल रिक्वायर्ड है इंफॉर्मेशन, लेकिन अगर क्रिटिकल लिफ्टिंग है तो अच्छे से प्लानिंग करना पड़ता है। तो डिपेंड अपॉन द लिफ्टिंग ये प्लानिंग होता है। तो मैं एक सैंपल शेयर कर रहा हूँ जो मैंने अभी हाल ही में करवाए थे। ये lifting plan जो है पूरा सेफली कैसे कोई काम हो पाए, मतलब लिफ्टिंग कैसे सेफली हो पाए, उसके लिए हर एक पॉइंट पे ध्यान दिया जाता है और हर एक पॉइंट को चेक किया जाता है ताकि टॉपल ना हो, यानी कि लिफ्टिंग जो जो भी मटेरियल लिफ्ट कर रहे हैं वो फॉल ना हो और फेलियर ना हो, जिससे कि मेन मटेरियल का नुकसान तो होगा ही, साथ में रिपुटेशन का भी नुकसान होता है। देन हम लोग उसमें लगभग सारे पॉइंट्स को कवर करेंगे। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि ये आप जो इमेज देख पा रहे हैं, ये मैंने ड्रोन से खिंचवाए थे और इसमें ये ड्रोन का जो स्काई व्यू है आप देख रहे हैं। तो दो क्रेन रखा हुआ है, एक ये जो है आप देख रहे हैं ये 450 टन का है और एक और उससे कम कैपेसिटी का ये क्रेन रखा हुआ है बैकअप के लिए। इसका कोई यूज़ नहीं है अभी, बट इन केस कोई फेलियर होता है तो बैकअप के लिए इसकी रिक्वायर्ड है। तो आप समझ सकते हैं कि इमरजेंसी रिस्पॉन्स प्लान भी तैयार है अगर कोई फेलियर होता है तो। लेकिन फेलियर ना हो इसके लिए पूरी की पूरी प्लानिंग जो है थी हमारी, ताकि कोई फेलियर ना हो। इसमें सबसे पहले आइए देख लेते हैं कि कौन-कौन सा ऐसा पॉइंट है जिसको देखना चाहिए। तो एक तो मैं बता दूं कि सबसे पहले कि आप क्या लिफ्टिंग कर रहे हैं उसके पूरा इन्फॉर्मेशन तो आपके पास होना चाहिए। साथ में आपको ट्रेनिंग जो है, जो भी उसमें काम कर रहे हैं उनकी सबकी ट्रेनिंग जो है, आपने क्या-क्या प्लानिंग की है, क्या-क्या करना है, वो होनी चाहिए। और साथ में सारे लिफ्टिंग टूल्स एंड टेकल्स जो हैं उसका टीपीआई होना चाहिए, यानी कि थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन। और फोर्थ जो है, ये चूँकि रेलवे काम है लेकिन कोई भी काम हो तो अगर कुछ मोमेंट है तो सेफ्टी को लेके पब्लिक ऐसा पब्लिक वगैरह के मोमेंट के लिए कंट्रोल के लिए वहाँ पे ये होना चाहिए, आदमी होना चाहिए। और उसके बाद जो है अगर आप ट्रेनिंग करा लेते हैं, टीपीआई रखते हैं, सेफ्टी जो है पब्लिक वगैरह के लिए बैरिकेशन वगैरह दे देते हैं, तो पॉइंट कवर हो जाता है। और उसके बाद जो है इसमें आपको इंस्पेक्शन, आइए मैं देख लेंगे क्या क्या चेक किया जाता है, मैं ऐसे वर्बली आपको बता रहा हूँ। इसमें ये कहाँ पे इसको रखा गया है, यानी क्रेन को कहाँ साइड करना है, ये पहले से ही प्लानिंग, मैं इसका प्लानिंग भी शेयर करूँगा आपके साथ। तो ये स्टेबल होना चाहिए, यानी कि जहाँ पे क्रेन को साइड करना है वो पोर्शन जो है स्टेबल होना चाहिए, यानी कि जो लोड लिफ्ट कर रहे हैं उसके अनुसार स्टेबल नहीं रहेगा तो टॉपल का चांस होगा। तो आइए देखते हैं कि lifting plan इसका क्या क्या जो है चेक किया गया था। जैसे कि आप देख रहे हैं कि lifting date, location, inspected by, designation, employee number, company और वर्क डिटेल्स, तो ये सारे चीज़ जो है आपको यहाँ पे डालने हैं। और उसके बाद जो है आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे जो भी lifting tools and tackles use किए हैं, यानी कि 450 टन का क्रेन है, सीलिंग जो है 4 नंबर है और एक ही कैपेसिटी मैंने आपको बताया था इसके पिछले वीडियो में कि 20 टन का है, यानी 20.6 है, मान लीजिए 20। और इसकी ID number, unique ID number, ये इसकी आईडी नंबर और टीपीसी नंबर, यानी कि थर्ड पार्टी जो सर्टिफिकेट है उसका नंबर और ये नंबर, और टीपीसी की वैलिडिटी, यानी कि वैलिडिटी के अंदर काम हो रहा है कि नहीं है, ये होना चाहिए। साथ में जिसने चेक किया उसका सिग्नेचर, और this lifting plan is valid for one day only, यानी कि अगर साइट की कंडीशन चेंज होती है तो अलग ये करना पड़ेगा। तो जिस दिन आपको लिफ्टिंग करना है ये उसी दिन चेक करना है, क्योंकि ये सब चीज़ जो है चेंज भी हो सकता है, तो आपको एक दिन के लिए इस-, इसीलिए वैलिडिटी होती है। तो क्या-क्या इंस्पेक्ट करना चाहिए, तो इसमें पॉइंट वाइज है, यस और नो करके रिप्लाई देना है। तो लेवल 1 lifting plan, तो इसमें व्हाट टू इंस्पेक्ट, आपको क्या-क्या इंस्पेक्ट करना है। Did you inspect all lifting gears, जैसे web ceiling, shackles, chain, block etc. For its ID number, safe working load, colour code किया गया है वो चेक करना है, एंड कंडीशन चेक करने हैं। उसके बाद अगर आपने यस है तो यस करना है, अगर नो है तो नो पे टिक करना है। उसके बाद जो है आप second point, did you understand the rigging job, ये किस तरह से रिगिंग करना है, कहाँ से उसका पाथ, कहाँ से लिफ्टिंग करना है और कहाँ रखना है, ये सारी चीज़ों को ध्यान देना पड़ता है। और चेक्ड इट्स कैपेसिटी, आपने उसका कैपेसिटी चेक किया, यानी कि जो उसका, जो उसकी डॉक्यूमेंट होती है जिसमें उसमें दिया रहता है कि load lifting chat जो है, lifting चार्ट में आप इंश्योर करेंगे कि ये जो लोड लिफ्ट कर रहे हैं उस रेडियस और उस बूम लेंथ के अंदर में ही आता है, यानी कि सेफ में है, according the job to be carried out. Did you check the crane position, कहाँ पे साइड करना है ये आपको पहले से ही डिसाइड करना पड़ेगा। और सराउंडिंग एरिया और आसपास की एरिया कोई ऐसा नहीं है कि वहाँ पे वायर तो नहीं है टॉप में जिसमें इलेक्ट्रिसिटी हो। क्रेन load chart यानी कि load chart आपको देखना है, क्रेन का load chart मैं शेयर करूंगा नेक्स्ट इसके बाद की वीडियो में। आप बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। और lifting operation consult with the crane operator, crane operator से बात हुई कि क्या लिफ्ट करना है, यानी कि ये पहले से ही प्लानिंग होती है। Did you conduct tool box talk, हाँ मैंने एक टूल बॉक्स टॉक कंडक्ट करवाए थे। और prior to start of work, start होने से पहले, and filled in the form, यानी कि वो जो टूल बॉक्स टॉक कराया उसका फॉर्म वगैरह जो है फिलअप हुआ, यानी कि उसकी एविडेंस रखनी पड़ेगी। अगर आपने यस किया तो यस, नो किया तो नो पे क्लिक करना है, टिक करना है। और उसके बाद जो है did you carry out all safety checks, यानी कि सॉफ्टेनर्स एरिया बैरिकेड हुआ है कि नहीं, टैग लाइन लगा है कि नहीं, यानी कि उसमें जो आप उठा रहे हैं उसमें एक गाई रोप बंधा होना चाहिए। वार्निंग साइन बोर्ड वहाँ पे होना चाहिए कि यहाँ पे जैसे कार्य प्रगति पे है या लिफ्टिंग एक्टिविटीज़ गोइंग here, इस तरह का एक साइन बोर्ड ताकि वहाँ पे कोई नहीं आए। और बैंक्समैन यानी कि उसको इशारा करने के लिए, उसे बताने के लिए बैंक्समैन वगैरह की आवश्यकता होती है। और उसके बाद did you ensure the crane outrigger are fully extended, क्योंकि फुल एक्सटेंडेड नहीं रहेगा तो फुल कैपेसिटी उसकी नहीं होगी, यानी कि अकॉर्डिंग टू load chart. जैसे कि ये मान लेते हैं ये क्रेन है तो इसके आप देखेंगे कि चारों तरफ जो है आउटरिगर निकले होते हैं, और अगर पूरे नहीं निकले रहेंगे तो ये अच्छे से नहीं काम करेगा। अगर मैं आपको इस इमेज में दिखाऊं तो आप देख पा रहे हैं इस इमेज में यहाँ पे एक आउटरिगर है, यहाँ पे एक आउटरिगर है जिसको प्लेट पे रखा गया है, यहाँ एक आउटरिगर है और इस साइड भी एक आउटरिगर है, तो ये है। और उसके बाद जो है are you sure that crane is no obstruction in the area, यानी कि एग्जावेशन, पावर लाइन, इस तरह कुछ ऑब्स्ट्रकल नहीं होना चाहिए, यानी कि जहाँ से लिफ्ट करना है और जहाँ रखना है उस बीच में कोई ऑब्स्ट्रकल नहीं होना चाहिए। पहले से ही पाथ क्लियर रखना है, सारे सामान को हटा लेना है। Are you sure that no pick and carry operation और मैन बास्केट will required, वहाँ पे कुछ ऐसा ऊपर चढ़ने की आवश्यकता तो नहीं है जहाँ पे बास्केट वगैरह की आवश्यकता हो, यानी कि सपोज टाइट करना हो नट बोल्ट, अगर वहाँ पे एक्सेस ना हो तो इसकी आवश्यकता है क्या, तो उसका ये इंश्योर हो गया है, वहाँ पे जो है प्लेटफॉर्म वगैरह बन गए हैं, तो ये आप टिक कर लीजिए। और are you sure that there is no interference between the crane exclusion zone and the other plant task, यानी कि जो क्रेन की मूवमेंट होगी उसमें कोई किसी तरह का इंटरफेस, इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए। तो अगर यस है तो यस करिए, अगर नहीं है तो आप उसको फिर करिए और फिर यस करिए। Are you, are you, sorry, are you sure that, are you sure to lift under 75% of the crane capacity at the required configuration. 75% में ही, यानी कि अगर वहाँ पे 100 टन का अगर लोड लिफ्टिंग कैपेसिटी है उस, बूम लेंथ पे और उस रेडियस पे, तो देन आपको 75 टन ही उठाने हैं ताकि सेफ्टी मेंटेन रहे। और उसके बाद you must submit the submit this card to the task supervisor after inspection and filling in all the details, आपको ये करने हैं। और इसमें वार्निंग क्या है कि do not proceed with the rigging work if you do not understand how to do. अगर आपको पता नहीं है तो देन यू कांट प्रोसीड, क्योंकि टपल हो सकता है, खतरा हो सकता है। और if you do not have proper rigging gears, अगर आपके पास, अ, वही जो है रिगिंग गियर्स वगैरह नहीं है आपके पास, तो आप लिफ्टिंग ना करें तो अच्छा है। और नॉट इनफ मैन पावर, अगर मैन पावर भी सही से उसको आप मान लीजिए कि जो लिफ्ट कर रहे हैं और उसको मैन पावर सफिशिएंट नहीं है तो आप उसको गाइड भी नहीं कर सकते और सही पोजीशन भी नहीं रख सकते हैं। तो आपको ये इंश्योर करना है कि sufficient number of man power is there. If you get confused और मिसअंडरस्टूड एनीथिंग देन आपको ये काम नहीं करना है। अगर आपको कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो रहा है, आपने समझा कंफ्यूज्ड है, जब क्लियर हो कि कैसे करना है, क्या करना है, then you can proceed. Immediately contact your rigging supervisor और लिफ्टिंग सुपरवाइजर। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो रिगिंग सुपरवाइजर से बात कीजिए और आपको जब समझ में आ जाए तभी लिफ्टिंग स्टार्ट कराइए। तो ये है जो lifting plan. तो ये आपको बिफोर जो है लिफ्टिंग आपको ये सारी चीज़ चेक करने हैं। और टीपीआई तो होना चाहिए। टीपीआई क्यों होना चाहिए मैंने आपको पिछले वीडियो में बताए थे, क्योंकि जो जिस चीज़ से आप लिफ्ट करने जा रहे हैं उसकी मैकेनिकल इंटीग्रिटी ठीक है कि नहीं, सारा चीज़ सही से काम कर रहा है कि नहीं, और फुल, फुल लोड पे वो काम कर सकता है कि नहीं। अगर नहीं कर सकता है तो आप नहीं उसको लिफ्टिंग करिए। जो भी सीलिंग्स या जो भी बेल्ट उसमें लगे हैं वो क्या है, बहुत कुछ लोग पुराने यूज़ करते हैं जिससे कि उसकी कैपेसिटी कम हो जाती है, कटे फटे रहते हैं, तो वो चीज़ जो है टीपीआई में क्लियर होता है। अगर आपने टीपीआई करवाया है तो वो क्लियर कर देता है कि यू कैन यूज़ और इतनी कैपेसिटी तक यूज़ कर सकते हैं, ऐसा उसमें उसके सर्टिफिकेट में लिख दी जाती है। तो साथ में वो कॉम्पिटेंट आदमी उस चीज़ को चेक करता है कि ये कितना लिफ्टिंग कर सकता है। मैंने तो करवाता हूँ तो जनरली 1.25 टन ये फैक्टर है, यानी कि अगर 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 10 टन उसकी कैपेसिटी है तो वो 12.5 टन जो है उस पर लोड लिफ्टिंग करता है और चेक करता है कि ये जो है सही से आ, मतलब लिफ्ट कर पा रहा है कि नहीं है, तो फिर उसको जो है लिफ्टिंग के लिए लगाया जाता है। तो ये कुछ पॉइंट्स है जो कि आपको बिफोर लिफ्टिंग कंफर्म करने हैं और साइन करवाने हैं। अब आइए देख लेते हैं कि यहाँ पे कि कितना लोड है। तो जैसा कि आप इस इमेज में देख पा रहे हैं, तो यहाँ पे ये जो लोड है, यानी कि ये रखा हुआ है यहाँ से यहाँ तक, और ये इसका लोड है और इसको उठाना है और यहाँ पे रखना है। यहाँ पे ये रेलवे का एफओबी है, इस पे रखना है। यहाँ पे इधर भी एक पिलर है इस तरह का, यहाँ पे इस तरह से यहाँ पे इसको रखना है, यहाँ से लिफ्ट करके ऐसे। तो पूरा पाथ क्लियर है, पहले से डिजाइन किया गया है इसको। तो यहाँ पे lifting plan है, यानी कि जो जहाँ पे क्रेन अभी आपने देखा, मैं इमेज में आपको दिखाया कि साइट करना है, वहाँ पे जो है उसकी बूम लेंथ 32.61 मीटर है, यानी कि इतना वहाँ पे है, और shall be less than 40 metre ऐसा इसमें इंडिकेट किया गया है, या, यानी कि उससे कम में ही है। 32.61 मीटर की बूम लेंथ है। चूँकि साइड करने का पोजीशन नहीं था, आप देख पा रहे हैं कि अगर और नज़दीक साइड किया जाता नहीं कर सकते थे, क्योंकि लोड ज़्यादा नहीं है, यहाँ ट्रैक पे इसको नहीं रख सकते क्योंकि ट्रैक जो है टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा और इस यहाँ पे एक्सेस भी नहीं है, तो इसलिए इसको यहाँ साइड किया गया। तो इस साइड करने से क्या हुआ कि बूम लेंथ जो है इसकी बढ़ गई और रेडियस बढ़ गया, जिसके चलते उसकी लोड लिफ्टिंग कैपेसिटी जो है उस पोजीशन पे डाउन हो गया और रेडियस जो है वहाँ ट्वेंटी मीटर है, तो ट्वेंटी मीटर का रेडियस है और सेल भी इक्वल और less than fifty percent the crane maximum radius होना चाहिए। और एक्चुअल लोड जो है थर्टी सिक्स टन जो है <clears throat> वहाँ पे उठा सकता है, सॉरी एक्चुअल लोड जो है थर्टी सिक्स टन का है। और टैकल जो वेट है वो कुछ नहीं है क्योंकि सीलिंग डायरेक्ट लगा के उठा लेना है, तो जो सीलिंग का है जो वजन है वो बहुत नेग्लिजेबल है कंपेयर टू लोड, तो इसलिए उसको यहाँ पे कंसीडर नहीं किया गया है।
और उसके बाद हुक ब्लॉक का वेट जो है जो है वो थ्री टन लिया गया है। और ऑक्सिलरी हुक ब्लॉक वेट यहाँ पे कुछ मेंशन नहीं यूज़ कर रहे हैं हम लोग, इस तरह का कुछ आप देख रहे हैं कि नहीं यूज़ कर रहे हैं। और सीलिंग वेट जो है वन टन रखा गया है यहाँ पे। और उसके बाद साइकिल जो इसमें साइकिल नहीं यूज़ कर रहे हैं तो इसलिए इसको कंसीडर नहीं किया गया है। और स्प्रेडर वेट, स्प्रेडर का भी यूज़ नहीं किया गया है। टोटल वेट जो है अराउंड फोर्टी टन है। और क्रेन की जो कैपेसिटी है वो उस रेडियस पे sixty point three two ton हो रहा है, यानी कि इतना एक्चुअल लोड है, टोटल लोड, एक्चुअल लोड तो इतना है, लेकिन उसमें आप देख रहे हैं कि जैसे ये हुक ब्लॉक है, ये सीलिंग है, और उसमें जो है यहाँ पे स्प्रेडर लगाया गया, कहीं कहीं स्प्रेडर लगाया जाता है, जबकि यहाँ पे स्प्रेडर की जरूरत नहीं, कहीं कहीं साइकिल लगाया जाता है, डी साइकिल जिसको बोलते हैं, कई तरह के साइकिल होते हैं, बो साइकिल, डी साइकिल या और तो, तो ये एक्चुअल लोड है, ये जो है एक्चुअल लोड है। और ये सबको यानी कि ऑल ऑफ फाइव को ऐड कर दें तो ये बनता है टोटल वेट, टोटल वेट। तो टोटल वेट ही कंसीडर किया जाना चाहिए, क्योंकि यही एक्चुअल मतलब कि इतना लिफ्टिंग जो है उस, उतना लोड पड़ता है। क्रेन जो है एक लीवर की तरह काम करता है, यानी कि अगर मैं बात करूं तो एक ये सेंटर है, तो इस पर इधर लोड है और इधर लोड है, ये जब तक दोनों बैलेंस रहेगा तब तक काम करेगा, जब बैलेंस ख़त्म हो जाएगा यानी कि ये टॉपल हो जाएगा। तो काउंटर वेट भी उसी के अनुसार होना चाहिए। जैसे इसमें मैंने पीछे में जो है यहाँ पे एक काउंटर वेट जिसको बोलते हैं, ये 90 टन का पे load chart था, यानी कि अगर ये काउंटर वेट अगर आप घटाते हैं तो इसकी जो load chart में इसकी कैपेसिटी कम हो जाएगी। तो ये load chart में देखने की आवश्यकता होती है कि कितने टन जो है इसका काउंटर वेट पे उस load chart में कि कितना काउंटर वेट लगाना है, क्योंकि काउंटर वेट छोटे-छोटे पीस में रहते हैं, एक पीस दो पीस ऐसे करके। तो ये काउंटर वेट जो है आप कितना उसमें लगा रहे हैं, जैसे मैं बताया ये लीवर पे काम करता है, तो जितना इधर काउंटर वेट होगा उतना ही इधर लोड लिफ्टिंग कैपेसिटी बढ़ेगी। अगर काउंटर वेट प्रॉपर नहीं है, पूरा पूरा नहीं है, तो इधर कैपेसिटी भी उसी के अनुसार डाउन होती है। तो ये बात आपको समझने की आवश्यकता है, केवल क्रेन ही नहीं काउंटर वेट का भी ध्यान देना पड़ता है। और परसेंटेज ऑफ क्रेन कैपेसिटी, तो अगर ये 40 टन है और टोटल जो है 60 टन उसकी कैपेसिटी है अराउंड, तो अगर इसको आप अगर ये निकालते हैं तो ये 66.31% होता है, यानी कि बिलो 75% है, यानी कि हम लिफ्टिंग कर सकते हैं। और इसको वही परसेंटेज जो मैंने बताया उसको निकालने के बाद 66.71% इसकी कैपेसिटी हो रही है। तो यानी कि हम लोग सेफली लोड कर सकते हैं, हमारा तो बहुत सेफ है। और तो ये इस तरह से जो है हम प्लान करते हैं लिफ्टिंग का, और ताकि जो है सेफली जो है लिफ्ट हो पाए। और लिफ्टिंग जब करते हैं तो जैसे मैंने बताया था कि ट्रेनिंग होनी चाहिए, तो उसमें क्लियर कम्युनिकेशन जो है, क्लियर कम्युनिकेशन बिटवीन जो है, सॉरी सी ओ एम, हाँ, कम्युनिकेशन बिटवीन ड्राइवर और जो उसका ऑपर-, मतलब जो ऑपरेटर रहेगा यानी कि ड्राइवर और जो, जो बैंक्समैन या बोल सकते हैं कि जो रिगर है, वो दोनों के बीच में क्लियर कम्युनिकेशन होना है। साथ में जो है जो भी टीम काम करेगा किस हर की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है डिवाइड होनी चाहिए। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी क्लियर होने से क्या है, अच्छे से काम होता है। और सारे लोगों की ट्रेनिंग तो होनी चाहिए, ये मैंने चेक करने के लिए बता दिया। वहाँ आसपास ट्रैफिक कंट्रोल, और मैंने बता दिया कि जो जहाँ पे साइट करेंगे वो स्टेबल जगह होना चाहिए। और load chart में तो ज़रूर देखना है कि ये जो हमारा लिफ्टिंग कर रहे हैं वो प्रॉपर वो उस load chart के में वो सेफ हो रहा है कि नहीं। और उसके बाद जो है उसका काउंटर वेट, जो काउंटर वेट है जो load chart में कह रहा है कि कितना काउंटर वेट पे, तो जैसे अगर 50 टन काउंटर वेट पे कह रहा है तो 50 टन, 90 टन कह रहा है तो 90 टन, तो अकॉर्डिंग टू that उतना काउंटर वेट वहाँ पे लगा होना चाहिए। तो ये अगर सारा चीज़ अगर आप कंसीडर करते हैं तो I hope कोई भी लिफ्टिंग जो है बड़ी सेफली तरीके से आप कर पाएंगे। तो I hope आपको ये lifting plan जो है काफ़ी अच्छा लगा होगा। lifting plan और भी तरीके के अलग-अलग लोग बनाते हैं, ऐसा कुछ ऐसे hard rule, hard and fast rule नहीं है कि आप इसी तरीके से, बट ये सारे जो पॉइंट मैंने बताया आपको तो कंसीडर करना है। साथ में मैंने एक चीज़ छोड़ दिया, इसमें विंड को भी आपको ध्यान देना है, यानी कि ज़्यादा विंड हो अगर 25 किलोमीटर, किलोमीटर पर आवर से ज़्यादा तो लिफ्टिंग नहीं करना चाहिए। बारिश का अगर हो, अगर रेनी सीजन चालू हो तो ऐसे कंडीशन में नहीं करना चाहिए। तो ये जो है ध्यान देना चाहिए कि इससे क्या स्टेबिलिटी जो है और मतलब कि यानी कि अगर विंड ज़्यादा हो तो लोड और ज़्यादा हो जाएगा। तो इस तरह से जो है अगर आप लोड लिफ्टिंग करते हैं तो सेफली हो जाएगा। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you. और नेक्स्ट video में हो सकता है कि मैं इसका टीपीआई डिस्कस करूं आपके साथ। तो इसमें कुछ अगर आपका सजेशन हो या कहीं कुछ लगे कि इसमें कुछ एरर है या गलती है तो आप उस कमेंट करके हमें बता सकते हैं, जिससे कि मेरा भी नॉलेज इम्प्रूव हो और आपका भी नॉलेज इम्प्रूव हो।
तो थैंक यू, धन्यवाद।